आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार यूट्यूब चैनल FRESHER CLASSES में। तो फ्रेंड्स आइए आज का practice set number previous year का आ, समान अध्ययन का हम लोग तीसरा सॉल्व करते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है, आज भारत में जल विद्युत शक्ति लगभग योगदान करती है। क्या पूछा है पूछा है भारत में जो है जल विद्युत जल विद्युत जो है शक्ति लगभग योगदान कितना करता है, मतलब जल के द्वारा जो विद्युत बनाया जाता है वो कितना है उसका योगदान, जो जल के द्वारा विद्युत बनाया जाता है वो भारत में कितना योगदान है, तो 22% याद रखिएगा, ठीक है, ये 22% है, ठीक है ना। तो आपका ऑप्शन सी राइट हो गया। और जो कोयला के द्वारा कोयला के द्वारा जो विद्युत उत्पादन किया जाता है भारत में, वो उसका परसेंटेज कितना है, 60% है। तो ये भी याद रखते चलना है। तो आगे बढ़ते हैं। धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना सर्वप्रथम कहाँ हुई थी, तो याद रखिएगा वो पहले कहाँ हुई थी, अमेरिका में हुई थी, ठीक है ना। धर्मनिरपेक्ष का मतलब क्या होता है, धर्म निरपेक्ष का मतलब आपको समझाते चलते हैं। धर्मनिरपेक्ष का मतलब होता है कि जहाँ राज्य का कोई धर्म नहीं होता है और प्रत्येक नागरिक को अपनी इच्छा अनुसार किसी भी धर्म को मानना तथा उसका प्रचार करने की पूरी स्वतंत्रता होती है। एक बार ध्यान से सुनिएगा कि धर्मनिरपेक्ष का मतलब होता है राज्य का या उस देश का, कोई भी देश का अपना कोई धर्म नहीं होता। का मतलब क्या होता है धर्मनिरपेक्ष का, कोई अपना कोई, यहाँ लिख देते हैं अच्छा से, कोई भी राज्य हो, कोई भी जिसको हम देश हो, देश का अपना कोई धर्म नहीं होता है। देश या राज्य का भी बात कर लीजिए, उसमें अपना कोई धर्म नहीं होता है और प्रत्येक नागरिक को अपनी इच्छा अनुसार किसी भी धर्म को मानना तथा उसके प्रचार करने की पूरी स्वतंत्रता होती है, उसे ही हम कहते हैं धर्मनिरपेक्ष, ठीक है। द्राची ग्राम जो जम्मू कश्मीर में स्थित है, क्या है? द्राची ग्राम जो जम्मू कश्मीर में स्थित है क्या है, दाची ग्राम, ये कहाँ पर है आपका, तो जम्मू कास जम्मू कश्मीर में है, ठीक ना। तो ये दाचीगाम है क्या, इस चार ऑप्शन में से दाचीगाम है क्या? तो दाचीगाम एक क्या है, राष्ट्रीय उद्यान है। क्या है? राष्ट्रीय उद्यान है। ऑप्शन बी राइट हो गया, ठीक ना। और इसे राष्ट्रीय उद्यान, दाचीगाम को राष्ट्रीय उद्यान कब घोषित किया गया था? तो 1981 में भी याद रखिएगा। आगे बढ़िए, मतगणना का कार्य कौन करता है? ये कल भी एक क्वेश्चन आया था, कौन करता है? तो आपका चुनाव आयोग करता है, ठीक ना। आगे आइए, बाघ परियोजना की शुरुआत कब हुई थी? याद रखिएगा 1973 में। कब की गई थी? 1973 में। इसका उद्देश्य क्या था? आपको कभी-कभी इसका उद्देश्य पूछ लेता है कि बाघ परियोजना का उद्देश्य क्या था। तो उद्देश्य याद रखिएगा कि देश में, देश में बाघ, बाघों की आबादी, बाघों की आबादी में वृद्धि, वृद्धि करना था। देश में बाघों की आबादी में वृद्धि करना था, ठीक है। आगे आइए, रूस जापान का युद्ध कब हुआ? रूस जापान का युद्ध कब हुआ था? रूस जापान का युद्ध हुआ था 1905 में। कब हुआ था? 1905 में। इसमें कौन जीता था? तो इसमें रूस हारा था और जापान जीता था, ठीक है। आगे बढ़िए, ब्रिटेन में किस वर्ष सार्वजनिक वयस्क मताधिकार को मान्यता मिली? ब्रिटेन में, कहाँ पर बोल रहा है? ब्रिटेन में किस वर्ष सार्वजनिक वयस्क मताधिकार को मान्यता मिली थी? तो 1928 में, मतलब 1928 में मिली थी, ठीक है। आगे बढ़िए, वह भूमि जो 5 से अधिक कृषि वर्षों के लिए बिना खेती के छोड़ दी जाती है डैश के रूप में जानी जाती है। मतलब 5 से अधिक वर्ष, 5 6 7 ऐसे वर्ष तक अगर वर्षों के लिए बिना खेती के छोड़ दी जाती है, मतलब उसमें खेती नहीं किया जाता है, तो उस तरह के जो खेती भूमि होती है उसको किस नाम से आप लोग जानते हो, ये पूछना चाह रहा है ये। तो उसे बोलते हैं कृषि योग्य बंजर भूमि। क्या बोलते हैं उसे? कृषि योग्य बंजर भूमि। ऑप्शन सी राइट हो गया।
आगे बढ़िए, रेशम के धागे का उत्पादन के लिए रेशम कीड़े के पालन के रूप में जाना जाता है। जैसे रेशम का धागा बनाते हैं ना, तो उसके लिए क्या होगा, रेशम कहाँ से मिलता है, रेशम कीड़े से मिलता है, तो उसका पालन किया जाता है। तो उसको किस नाम से जानते हैं, उसको जो पालते हैं उसको किस नाम से जानते हैं, उसे बोलते हैं, क्या बोलते हैं, मच्छ मधुमक्खी नहीं, जेली नहीं, रेशम उत्पादन। ऑप्शन सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रेशम उत्पादन से जानते हैं, ठीक है, तो ऑप्शन सी आपका राइट। आगे, काली मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? काली मिट्टी का दूसरा नाम होता है रेगुर मिट्टी। काली मिट्टी का दूसरा नाम क्या होता है, रेगुर मिट्टी। यह कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त है। जो काली मिट्टी या रेगुर मिट्टी होता है ये सबसे अच्छा किसकी खेती के लिए होता है, तो ये सबसे अच्छा खेती के लिए होता है कपास की खेती के लिए। किसकी खेती के लिए, कपास की खेती के लिए सबसे अच्छा मिट्टी होता है, ठीक ना। इसमें कपास के उत्पादन सबसे अच्छी होती है। ये मिट्टी आपको कहाँ कहाँ मिलेगा, तो ये मिट्टी आपको महाराष्ट्र में मिल देखने को मिल जाता है, गुजरात में मिल जाएगा आपको देखने के लिए, आंध्र प्रदेश में मिल जाएगा आपको देखने के लिए, और तमिल, तमिल नाडु, तमिलनाडु में देखने को मिल जाएगा, ठीक ना। आगे आइए, Tata iron and steel company की स्थापना किसने की थी? टाटा आयरन एवं स्टील कंपनी की स्थापना किसने की थी? तो जमशेदजी टाटा ने की थी। कितने की थी? जमशेदजी टाटा ने की थी। कब की थी? तो 1907 में, 1907 में की थी। यह भारत का सबसे पुराना लौह और इस्पात उत्पाद है। जो टाटा आयरन और स्टील कंपनी की स्थापना जो जमशेदपुर जमशेदजी टाटा ने की थी 1907 में, ये भारत का सबसे पुराना लौह और इस्पात उद्गम है, ठीक है। नेपाल की सबसे लंबी नदी कौन सी है? नेपाल की, कहाँ का पूछ रहा है? नेपाल की, तो वो है करनाली नदी, वो है करनाली नदी। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, ठीक है। आगे आइए, बिरसा मुंडा ने बिरसा मुंडा ने ईसाई मिशनरियों पर कब हमला किया था? तो वो क्या था? 24 दिसंबर 1989 को। ऑप्शन बी याद रखना। कब क्या था? 24 दिसंबर 1889 को, ठीक है, हमला किया था।
आगे आइए, लोकतंत्र में शासन कौन करता है? तो जनता करता है, यही ना। लोकतंत्र में शासन कौन करता है? तो जनता करता है। आगे, जूट उद्योग के सबसे अधिक कारखाने मिलते हैं। जूट उद्योग का सबसे अधिक कारखाना कहाँ पर मिलता है? तो कहाँ पर मिलता है ये? पश्चिम बंगाल के हुगली नदी के तट पर मिलता है। कहाँ पर मिलता है? पश्चिम बंगाल के हुगली नदी तट पर। तो ऑप्शन बी राइट हो गया। कहाँ पर मिलता है? तो पश्चिम बंगाल के हुगली नदी के तट पर, तट तटवर्ती क्षेत्र में मिलता है, क्षेत्र में स्थित है, ठीक ना। आगे, भारत में कैबिनेट शब्द का प्रयोग पहली बार किस संविधान संशोधन में किया गया था? तो हमेशा याद रखिएगा फोर फोर वहाँ संविधान संशोधन में किया गया था। और ये सन क्या था? तो सेवनटीन नाइनटीन सेवेंटी एट में, ठीक है। आगे, भारत में नई आर्थिक नीति का घोषणा कब की गई थी? भारत में नई आर्थिक नीति की घोषणा कब की गई थी? तो नाइनटीन नाइन्टी वन में, नाइनटीन नाइन्टी वन में की गई थी। जिसका उद्देश्य क्या था? भारतीय अर्थव्यवस्था को आर्थिक संकट से उबारना था। उद्देश्य मैं एक बार और दोहराता हूँ, ध्यान से सुनिए। इसका उद्देश्य था भारतीय अर्थव्यवस्था को आर्थिक संकट से उबारना था। आगे, भारत में स्थित लोनार झील किस प्रकार का झील है? भारत में जो स्थित लोनार झील है वो किस प्रकार का झील है? तो वो एक कैंटर झील है। ऑप्शन सी, ऑप्शन सी हो गया। लोनार झील कैसा झील है? कैंटर झील है। आगे आइए, गिउसेप मेजिनी ने गुप्त भूमिगत की स्थापना की यंग यूरोप नामक समाज में। गिउसेप मेजिनी ने गुप्त भूमिगत की स्थापना की यंग यूरोप नामक समाज में। तो बर्न होगा इसका आंसर, क्या हो जाएगा? बर्न। गिउसेप मेजिनी ने यंग यूरोप नामक गुप्त भूमिगत समाज की स्थापना कब की थी? तो 1833 में बर्न में की थी।
रंगभेद की नीति के विरुद्ध आवाज़ उठाने वाला कौन थे? रंगभेद की नीति के विरुद्ध आवाज़ उठाने वाले कौन थे? तो वो थे हमारे मार्टिन लूथर किंग। कौन थे? Option C, Martin Luther King. America में रंगभेद की नीति के ये मार्टिन लूथर किंग कहाँ के थे? अमेरिका, अमेरिका के थे। तो अमेरिका में रंगभेद की नीति के विरुद्ध आवाज़ उठाने वाले व्यक्ति थे मार्टिन लूथर किंग। इन्हें अमेरिका का गांधी भी कहा जाता है। मार्टिन लूथर किंग को क्या कहा जाता है? अमेरिका का गांधी। पूछ देगा कि किसे कहा जाता है, तो याद रखिएगा मार्टिन लूथर किंग को किया जाता है। इसे नोबेल पुरस्कार, इनको नोबेल पुरस्कार भी मिला था। इस नोबेल पुरस्कार इन्हें मिला था, नोबेल, नोबेल पुरस्कार मिला था 1964 में इसी कार्य के लिए, रंगभेद की नीति के विरुद्ध जो ये आंदोलन किए थे, आवाज़ उठाए थे, उन्हीं के लिए उसे सम्मानित किया गया। नोबेल पुरस्कार, शांति पुरस्कार मिला था इन्हें, ठीक है। इन्हें अमेरिका का गांधी भी कहा जाता है। किसे? मार्टिन लूथर किंग को। तो इस तरह से मैंने 20 आउट ऑफ 20 क्वेश्चन आपका डिस्कस कर दिया प्रीवियस ईयर समान अध्ययन का। तो जो भी बच्चे लोग वीडियो अंत तक देखें उनके लिए मैं आशा करता हूँ ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो पढ़ाई करते रहिए।